दोस्तों बैगन का खेती एक ऐसा खेती होता है, ज़्यादातर किसान भाई इसको अच्छी तरीके से तो करते हैं, लेकिन जब भी बैगन के पौधे में फूल और फल लगता है तो उस समय सबसे बड़ी खतरनाक कीटों का प्रकोप होता है, जो कि होता है तना छेदक और फल छेदक। और किसान भाई आजकल इसके ऊपर दवा भी बहुत ही अच्छा अच्छा दवा प्रयोग कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि दवा प्रयोग करते नहीं है, बहुत ही अच्छा अच्छा दवा प्रयोग करते हैं, लेकिन वो जो तना छेदक और फल छेदक कीट होता है वो कंट्रोल ही नहीं हो पाता है। तो बहुत सारे किसान भाई कमेंट भी करते रहते हैं कि कैसे हम लोग तना छेदक को कंट्रोल कर सकते हैं या फिर फल छेदक को कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसीलिए हमने सोचा क्यों ना हम आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो लेकर आएँ। तो इस वीडियो को देखने के बाद 100% आपको गारंटी के साथ बता रहे हैं कि आपका तना छेदक और फल छेदक कीटों का प्रकोप से बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो बिना किसी देर करके चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं बैगन की खेती में तना छेदक और फल छेदक कीट एक्चुअली क्या होता है और इसका लक्षण क्या होता है। वैसे तो हमने बहुत सारे वीडियो तना छेदक फल छेदक कीटों के बारे में डिटेल्स में हमने बता चुके हैं पहले से ही, लेकिन फिर भी आप लोगों को थोड़ा सा बता देते हैं कि एक्चुअली तना छेदक और फल छेदक कीटों का क्या होता है और इसका लक्षण क्या होता है। तो जैसे कि बैगन के पौधे के ऊपर आप लोग देख पा रहे हैं, अभी पूरे पौधा तो ठीक ठाक देखने को मिल रहा है, लेकिन कुछ जो भाग होता है वो कुछ इस तरीके से आप लोगों को मतलब मुरझा हुआ देखने को मिल रहा है। तो अगर आपका इस तरीके से देखने को मिल रहा है तो आप लोग समझ सकते हैं कि ये तना छेदक का प्रकोप हुआ है, क्योंकि अगर आप लोग सही से पास से देखेंगे तो उस तने के अंदर यानी कि स्टेम के अंदर थोड़ा सा छेद देखने को मिलेगा, एकदम बिल्कुल इस तरीके से छेद देखने को मिलेगा। और उसको आप लोग जैसे इस तरीके से तोड़ेंगे तो अंदर आप लोगों को कीड़ा देखते हुए नजर आएगा। तब आप लोग समझ सकते हैं कि इसमें तना छेदक का प्रकोप हो गया है। और जैसे फल लग जाता है उसके बाद आपका फल छेदक का कीटों का प्रकोप होता है। तो फल छेदक कीट एक्चुअली क्या होता है, तो फल छेदक कीट को आप लोगों को समझाने का कोई ज़रूरत नहीं है। फल छेदक को तो आप लोगों को मतलब देखने से ही पता चलता है कि ये फल का छेद हो गया, मतलब फल छेदक कीट लग गया। तो ये होता है तना छेदक और फल छेदक कीट बैगन। आप जान लेते हैं हम लोग इसको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे किसान भाई इसके ऊपर दवा ऑलरेडी छिड़काव करते रहते हैं। ऐसा नहीं कि दवा छिड़काव नहीं करते हैं, करते हैं, लेकिन वो कंट्रोल नहीं होता है। तो कंट्रोल करने से पहले आप लोगों को चार पांच काम आप लोगों को पहले करना है, और इस चार पांच काम किसान भाई नहीं करते हैं, जिस वजह से वो कंट्रोल नहीं होता है। तो कौन सा ऐसा चार पांच काम है, चलिए आप लोगों को बताते हैं। तो सबसे पहला काम आप लोगों को क्या करना है, जैसे बैगन का पौधा आप लोग ट्रांसप्लांट कर दिया और उसके बाद जैसे 25 से 30 दिन के अंदर आप लोग जब खाद डालते हैं ज़मीन पर, उस समय आप लोगों को उस खाद के साथ दो कॉम्बिनेशन आप लोगों को बता रहे हैं, इस कॉम्बिनेशन में से किसी को एक को आप लोगों को प्रयोग करना है।
पहला तो एक कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड जो कि फोर परसेंट जी में मिलता है, बाजार में आप लोगों को कीटा फोर जी नाम पे मिलता है या फिर प्रीता फोर जी नाम पे मिलता है, बहुत सारे कंपनियों का मिलता है, आप लोग किसी भी अच्छा ब्रांड का ले सकते हैं। तो उसको आप लोगों को छः किलो प्रति एक एकड़ के हिसाब से लेना है, खाद के साथ मिला करके आप लोगों को ज़मीन में डाल देना है। और अगर आप लोगों को कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड नहीं मिल रहा है तो आप लोग क्या कर सकते हैं कि emamectin benzoate plus cartap hydrochloride का एक कॉम्बिनेशन आता है जो कि आदामा कंपनी का बरोज नाम पे आप लोगों को मिलता है, उसको भी आप लोग तीन किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से खाद के साथ मिला करके डाल देना है जब पौधा 25 से 30 दिन का हो जाता है उस समय पर। तो ये पहला काम आप लोगों को करना है। उसके बाद दूसरा काम क्या करना है, जब भी आप लोग मतलब तना छेदक और फल छेदक को कंट्रोल करने के लिए दवा को छिड़काव करने जा रहे हैं तो उससे पहले आप लोगों को पूरे खेत को एकदम साफ कर देना है। यानी कि बैगन के पौधे में जहां पर तना छेदक लगा है उसको तोड़ करके आप लोगों को इकट्ठा करना है और कहीं पे दूर पे जाके आप लोगों को गड्ढे बनाकर उस गड्ढे के अंदर डाल देना है और उसके बाद मिट्टी चढ़ा देना है ताकि बैगन के पौधे में फिर से वो अटैक ना होए, इसलिए तो ये पहले काम करना है। और जो फल में लगता है कीट उसको भी इस तरीके से तोड़ के आप लोगों को मतलब जो सेम प्रोसेस है उसको करना है। ये हो गया दूसरा काम। अब जो तीसरा काम आप लोगों को करना है, बैगन के प्लॉट के अंदर आप लोगों को खरपतवार को पहले साफ कर लेना चाहिए और उसके बाद ही आप लोगों को दवा को छिड़काव करना है। तो ये तो हो गया तीसरा काम। अब चौथा काम क्या करना है, पूरे खेत के अंदर अगर मान लीजिए आपका एक एकड़ का खेत है तो एक एकड़ में आप लोगों को लगभग 25 से 30 फेरोमोन ट्रैप को यूज करना है। फेरोमोन ट्रैप को इस तरीके से 25 से 30 लगा देना है जिससे कि आप लोगों का बैगन के पौधे में कोई भी प्रकार की तना छेदक या फिर फल छेदक कीटों का प्रकोप होगा ही नहीं। तो ये सब काम आप लोगों को दोस्तों स्प्रे करने से पहले आप लोगों को करना है। और अगर इसके बावजूद भी तना छेदक या फिर फल छेदक कीटों का प्रकोप हो रहा है आपके प्लॉट में तो आप लोगों को यहाँ पर हम पांच कॉम्बिनेशन बताएंगे और इस पांच कॉम्बिनेशन को आप लोगों को घुमा फिरा के छिड़काव करते रहना चाहिए आठ से दस दिन या फिर बारह से पंद्रह दिन अंतराल पर। तो चलिए आप लोगों को ये पांच कॉम्बिनेशन क्या क्या है आप लोगों को बताते हैं। तो सबसे पहला जो कॉम्बिनेशन लेना है आप लोगों को, कोर प्राइमा जो कि एफएमसी कंपनी का आता है उसको आप लोगों को चार ग्राम लेना है और उसके साथ साथ आप लोगों को कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड को दस ग्राम लेना है और इस दोनों को मिक्स करके आप लोगों को पहला स्प्रे कर देना है। पंद्रह से सोलह लीटर के पंप के हिसाब से आप लोगों को डोज यहाँ पर हम बता रहे हैं। तो ये तो हो गया पहला कॉम्बिनेशन। अब जो दूसरा कॉम्बिनेशन है वो होता है सिंजेंटा कंपनी का अभी जो नया आया है जो कि सिमोडियस नाम पे आप लोगों को मार्केट में अवेलेबल हो रहा है। तो सिमोडियस को लेना है आप लोगों को चौबीस एम एल और उसके साथ साथ एसिटामाप्रिड को लेना है आप लोगों को दस ग्राम। चाहे किसी भी कंपनी का एसिटामाप्रिड को आप लोग ले सकते हैं, लेकिन अच्छा ब्रांड का होना चाहिए। तो दोनों को मिक्स करके आप लोगों को दूसरा कॉम्बिनेशन आप लोगों को स्प्रे करना है।
उसके अलावा अब जो तीसरा कॉम्बिनेशन बता रहे हैं वो होता है बायर का भाईगो, उसको लेना है 10 एम एल और उसके साथ साथ मोवेंटो ओडी या फिर मोवेंटो एनर्जी किसी को आप लोग ले सकते हैं, उसको आप लोगों को लेना है 15 एम एल और दोनों को मिक्स करके आप लोगों को थर्ड कॉम्बिनेशन पर स्प्रे करना है। तो ये तो हो गया थर्ड कॉम्बिनेशन। अब जो चौथा कॉम्बिनेशन है वो होता है बहुत ही पुराना एकदम प्रोडक्ट है, लेकिन आज भी इसका प्रचलित बहुत ही ज़्यादा है, जो कि बैगन का खेती जो भी किसान करते हैं उसको सभी जानते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सुमी प्रेम के बारे में। सुमी प्रेम तो बहुत ही अच्छा एक कीटनाशक है, उसको बैगन के लिए ज़्यादातर रिकमेंड किया जाता है। उसको लेना है 25 एम एल और उसके साथ साथ आप लोगों को काटा हाइड्रोक्लोराइड को 10 ग्राम मिक्स करना है। दोनों को मिक्स करके आप लोगों को फोर्थ स्प्रे यानी कि फोर्थ कॉम्बिनेशन में आप लोगों को छिड़काव करना है। तो ये तो हो गया चौथा कॉम्बिनेशन। अब जो लास्ट कॉम्बिनेशन आप लोगों को बता रहे हैं वो भी बहुत ही अच्छा एक कॉम्बिनेशन है, वो होता है डेलीगेट, जो कि आप लोगों को स्पाइनोट्राम कॉम्बिनेशन मिलता है, यानी कि केमिकल मिलता है उसके अंदर स्पाइनोट्राम। उसको लेना है आप लोगों को 20 एम एल और उसके साथ साथ एसिटामाप्रिड फिर से आप लोगों को 10 ग्राम मिक्स करना है। दोनों को मिक्स करके आप लोगों को 5 नंबर कॉम्बिनेशन पर स्प्रे करना है। तो ये जो 5 कॉम्बिनेशन आप लोगों को बताया है, इस 5 कॉम्बिनेशन में से आप लोगों को किसी को एक को प्रयोग करना है, फिर 10 से 15 दिन बाद फिर दूसरा कॉम्बिनेशन को स्प्रे करना है, फिर 10 से 15 दिन बाद फिर से तीसरा कॉम्बिनेशन को स्प्रे करना है। इस तरीके से अलग-अलग आप लोगों को दवा को घुमा फिरा के छिड़काव करना है। किसी एक कॉम्बिनेशन को आप लोगों को बार-बार दोहराना नहीं चाहिए, तो आप लोगों को रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से अगर आप लोग दोस्तों बैगन की खेती में ध्यान रखते हुए दवा को छिड़काव करते हैं तो 100% गारंटी के साथ बता रहे हैं, आपके बैगन के खेत के अंदर कोई भी प्रकार की तना छेदक या फिर फल छेदक कीटों का प्रकोप होगा ही नहीं, और अगर हो भी जाता है तो भी ये कंट्रोल हो जाता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। फिर भी अगर आप लोगों का मन में कुछ सवाल है तो नीचे आप लोग कमेंट कर सकते हैं, जितना हो सके हम कमेंट का रिप्लाई देने का कोशिश करते हैं। बाकी इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे ही न्यू न्यू वीडियो डालते रहते हैं।